आज की जो कहानी मैं आपके सामने लेकर आई हुई एक ऐसी लड़की की है जो कुछ बनना चाहती थी और उसके पिता ने उसको पढ़ाई के लिए गर्ल्स हॉस्टल में भेजा हुआ था। वो लड़की पढ़ाई में नंबर वन थी और बहुत ही अच्छे से वो पढ़ाई करती थी, देखने में काफ़ी सुंदर थी और अपने सपनों को पूरा करने की पूरी काबिलियत वो लग रखती थी। लेकिन उसके साथ घटता है कुछ ऐसा कि वो पाई जाती है छः महीने की गर्भवती, जिसको सुनकर उसके पिता के होश गुम हो जाते हैं। एक ऐसी घटना है जिसको सुनकर आप विश्वास करना बंद कर सकते हैं कि आखिरकार बच्चियों को हम कहाँ पर सुरक्षित समझ सकते हैं। उसको एक गर्ल्स हॉस्टल में भेजा जाता है, लेकिन वहाँ भी उसके साथ होता है कुछ ऐसा जिसको सुनकर आप हैरान हो सकते हैं। अगर आपको इस घटना को पूरा जानना है, इस मामले की तह तक जाना है, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ लास्ट तक। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने तमिलनाडु के चेंगलपट्टू की एक सच्ची घटना। यहाँ पर एक परिवार, एक पिता अपनी बेटी को बहुत कुछ आगे पढ़ाना चाहता था, उसको एक अच्छे मुकाम पर पहुंचाना चाहता था, लेकिन उसके साथ कुछ ऐसा घटित हो जाता है कि लड़की के सारे सपने चूर चूर हो जाते हैं। उस लड़की को हॉस्टल में पढ़ने के लिए भेजा हुआ था। लड़की हॉस्टल में पढ़ाई करती थी, लेकिन एक दिन वो कुछ सामान लेने के लिए बाहर जाती है। जब वो सामान लेने के लिए बाहर जाती है तो जो वहाँ का बस स्टैंड था, वहाँ पर एक लड़का उस पर नजर रखता था। वो उसको रोज देखता था, जिसका नाम था हरि प्रसाद। हरि प्रसाद नाम का वो लड़का उस लड़की को रोज देखता था, तकता था। एक दिन जब वो सामान लेने की जाती है तो उसको कुछ ऐसी चीज दे दी जाती है खाने में, उसको कुछ चीज दे दी जाती है प्रसाद के बहाने से, उसे वो खाते ही वो लड़की बेहोश हो जाती है। जैसे ही वो लड़की बेहोश होती है तो उस लड़की को एक सुनसान जगह पर ले जाया जाता है और उसके साथ गंदी हरकत की जाती है और उसका एक वीडियो बना लिया जाता है। अब वो लड़की जब होश में आती है तो वो सीधी अपने हॉस्टल पहुंचती है और वहां पर वो अपनी पढ़ाई जारी करती है। लेकिन दूसरे दिन उस लड़की को कॉल आता है उसी लड़के का कि अगर तुम यहाँ पर नहीं आई तो मेरे पास तुम्हारी वीडियो है, ये वीडियो मैं वायरल कर दूंगा, सबको दिखा दूंगा। मजबूरन उस लड़की को वहां पर फिर से जाना पड़ता है और वो फिर से उसके साथ ऐसी ही गंदी हरकत को अंजाम देता है। अब यही सिलसिला लगातार चार महीने तक चलता है। चार महीने चलने के बाद जब ये सिलसिला रोज चलता है तो हॉस्टल की सभी लड़कियों को, वार्डन को, टीचर को, प्रिंसिपल को, सभी को ये बात पता चल जाती है, लेकिन कोई भी उनमें से कोई भी मामला दर्ज नहीं कराता है। उस लड़की के घर वालों को भी नहीं बताता है। वो लड़की उस आफत से अकेली जूझती रहती है। अब इस बात को चलते हुए करीबन छः महीने हो जाते हैं और जब सभी लोग उसकी तरफ घृणा की नज़र से देखने लगते हैं तो वो लड़की फैसला लेती है कि अब मुझे पढ़ाई नहीं करनी, मुझे अपने घर जाना है। वो लड़की हॉस्टल से वापस अपने घर जाती है और घर जाने के बाद सीधा अपने घर, अपने माता पिता से वैसे नहीं मिलती है कि अपने कमरे में चली जाती है और कमरे में जाने के बाद कुछ ऐसा नशीला पदार्थ खा लेती है, जहरीला पदार्थ खा लेती है, जिसकी वजह से उसकी तबीयत लगातार बिगड़ने लगती है। जैसे ही बेटी की तबीयत खराब होती है तो उसका पिता उसको नज़दीकी हॉस्पिटल में ले जाकर एडमिट कराता है। वहाँ पर जब डॉक्टर से पिता बात करता है तो डॉक्टर एक ऐसी बात बताता है कि जिसको सुनकर उसके माता पिता के पैरों तले धरती निकल जाती है। वो बताता है कि आपकी बेटी छः महीने की प्रेग्नेंट है। जैसे ही वो इस बात को सुनते हैं तो उसकी आँखों से आँसू निकलने लगते हैं। माता पिता दोनों बहुत परेशान हो जाते हैं और एक गुस्सा भी होता है कि आखिर ऐसा कैसे हुआ। अब वो इंतज़ार करते हैं तो सिर्फ़ उस लड़की के होश में आने का, लेकिन लड़की की तबीयत बार बार खराब होती जा रही थी। हर जो करीबन वो 48 घंटे तक हॉस्पिटल में रही और 48 घंटे बाद वो लड़की दम तोड़ देती है। वो इस दुनिया से अलविदा कर जाती है, जिसमें कि इसका कोई भी साथी नहीं हुआ था। अब माता पिता को इतना गुस्सा आता है कि वो सीधे हॉस्टल जाते हैं और वहाँ जाकर पुलिस को लेकर जाते हैं। जब पुलिस उस लड़की की कॉल डिटेल निकलवाती है तो उसमें पता लगता है कि एक हरिप्रसाद नाम के लड़के से वो बहुत ज़्यादा बातें करती थी बार बार उसको कॉल आता था। जब उस हरिप्रसाद को उठाया जाता है वहाँ से, तब उससे पूछताछ की जाती है। इधर वार्डन से बात की जाती है, वहाँ के प्रिंसिपल से बात की जाती है और कुछ लड़कियाँ जो ऐसी थी जो उसको परेशान करती थी, उन सभी से पुलिस अच्छे से बातचीत करती है और सारी जो वहाँ का घटनाक्रम का जो भी चीज़ें थी, जो उस लड़की को इरिटेट परेशान कर रही थी, उन सभी का जायजा जब पुलिस लेती है तो पुलिस एक तो उस लड़के हरिप्रसाद को, एक वहाँ के डायरेक्टर और एक उनकी वार्डन, क्योंकि वो सभी उसको इतना परेशान करते थे, इतना दुखी करते थे कि वो लड़की बिल्कुल हताश हो गई थी। उससे किसी ने भी उसके मन की बात नहीं पूछी। और मैं जितनी भी कहानियाँ आपके सामने लेकर आती हूँ, उन सभी में एक आपसे रिक्वेस्ट होती है कि आप लोग कोई भी क्राइम किसी के साथ अगर एक बार होता है तो आप लोग उसी समय उसके खिलाफ आवाज़ उठाइए, जिससे कि जीवन को ख़त्म करने वाला ये नौबत ही ना आए। ये एक ऐसी घटना होती है, फिर यहाँ पर उन तीनों को पुलिस अरेस्ट कर लेती है और उनके खिलाफ चार्जशीट दायर करती है और फिर इनके खिलाफ मामला दर्ज हो जाता है और केस चलता है। यहाँ पर इस लड़की को इंसाफ मिलेगा नहीं मिलेगा वो तो उस पर डिपेंड करता है, लेकिन वो लड़की इस दुनिया में अब नहीं है जो कुछ बनना चाहती थी, जो अपने माता पिता का सपना पूरा करना चाहती थी। ये कैसी कहानी है, इसको सुनकर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। जब तक के लिए आप देखते रहिए हमारी आने वाली सारी क्राइम रिपोर्ट। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।